साथियों 21 सदी में तेजी से आगे बढ़ने के लिए हमें देश के सामर्त का सही इस्तिमाल करना होगा मैं देश के लोगों को वाटर वेज का उदान भी देना चाहता हूँ एक समय था जब भारत में व्यापार कारोबार और टूरिजम के लिए वाटर वेज का बड़े पहमाने पर इस्तिमाल होता था इसलिए कितने ही शहर नजियों के किनारे बसे नजियों के किनारे इतना उद्यों की विकास हुआ लेकिन इस सामर्त को पहले सेक्ड़ों वर्सों की गुलामी और प्रियाजादी के बाद की सरकारी उदाजिंता ने तबाह कर दिया अब भारत अपनी इस जल शक्ति को बढ़ाने पर काम कर रहा है देश में 100 से जादा वाटर वेंच और विक्सिप किये जा रहे है भारत की नदियों में आदुनिक क्रूज चले व्यापार भी हो तूरिजम भी हो इस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं केंद्र सरकार ने बंगला देश सरकार के सहयोग से गंगा और बंब पुत्र नजियों के बीच बॉटर वें लिंग स्थापित करने पर भी काम किया है मैं आज देश के लोगों को इस से जुड़ी भी एक जानकारी देना चाहता हूं तेरा जन्वरी दोहजार तेईश को काशी से वाराणसी से एक क्रूज जा रहा है जो 32 किलोमेटर लंबे बॉटर वे से होते हुए बंगलादेश से होते हुए डिवरुगर तक पहुंचेगा ये पूरे विश्व में अपनी तरह का अभुत्वर्व कुरूज होगा ये भारत में बढ़ते कुरूज टूरिजम का भी प्रतिविम बनेगा मैं पश्चिम बंगाल के लोगों से भी आगरत करूँगा कि इसका जरूर लाब उठाए वैसे आज मैं एक और बात के लिए विशेश तोर पर बंगाल के लोगों को नमन करना चाहता हूँ बंगाल के लोगों में देश की मिट्टी के प्रतिज जो प्रेम रहा है उसका तो मैं हमेशा कायल रहा हूँ देश के विबिन हिस्सों को जानने के लिए देश के विबिन हिस्सों में ब्रमण के लिए बंगाल के लोगों में जो उत्सा होता है वो अध्वूत होता है बहुत से लोग पहला मोका मिलते ही किसी और देश में गुमने निकल जाते हैं लेकिन बंगाल के लोग हमेशा अपने देश को प्राथविक्ता देते हैं बंगाल के लोग परियतन में भी नेशन फस्की भावना को लेकर चलते हैं और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है रेलवे, हाइवे, आइवे, वाटरवे, आधुनिक हो रहे हैं तो इससे इजब ट्राइवेल भी उतना ही बढ़ रहा है इसका बड़ा लाब बंगाल के लोगों को भी मिल रहा है साथियों गुर्देव टेगोर्द्वार रचीत प्रसित पंक्तियां है ओ ओमार देशेर माटी तोमार पौरे ठेकाई माठा यानि हे मेरे देश की माठी मैं तुमारे आगे अपना सर जुकाता हूं आज हाजी के इस अमरित काल में मात्तु भूमी को सर्वपरी रखते हुए हमें मिलकर काम करना है आज पूरी दुनिया भारत को बहुत बरोसे देख रही है इस बरोसे को बनाए रखने के लिए हर भारतिये को पूरी शक्ति लगा देनी है हमें हर दिन का उपयोग राष्ट निर्मान में करना है हर पल का उपयोग राष्ट निर्मान में करना है देज सेवा के कारियों में हमें रुकना नहीं है इनी सब्दों के साथ मैं इनेक परियोजनाओं के लिए बंगाल को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ फिर एक बार आपका अभिवादन करता हूँ और मैं अपनी बात को सबाप्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद